अब ये वो रास्ता है जो पंजाब की तरफ से यानि की राजपुरा पट्याला की तरफ से और हर्याना को जोडता है अंबाला का जिला यहाँ पे टच होता है तो इस रास्ते पे भी पूरी बेरिकेटिंग है ताकि किसी भी सूरत में किसान यहां से आगे ना जाने पाएं पुलिस तो तेनात है ही और बिल्कुल वैसी विवस्ता जैसी दूसरी तरफ हमने दिखाई आपको वैसी विवस्ता यहां पर भी दिखाई दे रही है ये मोटी मोटी कीले लगाई गई है उस रास्ते में जिस रास्ते से ये प्रस्तावित है कि किसान दिल्ली की तरफ मार्च करेंगे मैं हरियाना और पंजाब के शंबू बॉर्डर पर हूँ इस रास्ते पर देखिए ये कीले और ये साथ में सिमेंट यानिकी ये इस तरह से लगाया गया है कि किसी भी सूरत में ये यहां से ना हटने पाए इतना आसान नहीं है इस बाधा को पार करना और पुलिस परशासन सारा ही अमला यहां पर लगा हुआ है तो पूरी कोशिश है कि इस बार कुछ भी हो जाए पिछली बार जैसी इस्तिती ना बिनने पाए कि दिल्ली के बॉर्डर पर जाकर किसान बैड़ गए और सरकार को मजबूर होना पड़ा और एक साल के बाद ही सही लेकिन जिस मुद्दे को वो उठा रहे थे किसान उठा रहे थे उस पर सरकार को पीछे हटना पड़ गया तो इस बार कुछ भी ऐसा ना होने पाए इसलिए इस तरह की पूरी विवस्था जो है शम्बू बॉर्डर पर की गई है शम्बू बॉर्डर से अपने कैमरा सही होगी राकेश सिंग के साथ मैं शरच शर्मा एंडी टीवी